नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है परीक्षा वाणी संक्षिप्त अवलोकन सीरीज, जिसमें हम परीक्षा वाणी 2024 के संक्षिप्त अवलोकन को यहाँ पर कवर कर रहे हैं। जो आपका परीक्षा वाणी का पहला चैप्टर है उसे हम पूरा इसी तरह प्रश्नों के रूप में कवर करते हैं अतिरिक्त तथ्यों के साथ। अभी तक हमने इस सीरीज की तेरह क्लासेस में साढ़े छह सौ प्रश्नों को कवर कर लिया है। अगर आपने इस सीरीज की पिछली क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जीबी पंत उच्च स्थलीय प्राणी उद्यान कहाँ स्थित है? तो जीबी पंत उच्च स्थलीय प्राणी उद्यान ये आपके नैनीताल में है और इसकी स्थापना भी पूछ ली जाती है, तो उन्नीस सौ पचानवे में इसे बनाया गया था। जैव मंडलीय सुरक्षित क्षेत्र की स्थापना कब करी गई थी? देखिए, उत्तराखंड के अंदर एक ही बायोस्फीयर रिजर्व है। आपसे पूछे जाते हैं नेशनल पार्क कितने हैं उत्तराखंड में, तो आप कहते हैं छह। वन्यजीव विहार कितने हैं, तब आप कहते हैं सात। लेकिन अगर पूछेगा जैव मंडलीय सुरक्षित क्षेत्र यानी बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं उत्तराखंड में, तब आप कहेंगे एक। और इसका जो नाम है नंदा देवी जैव मंडलीय सुरक्षित क्षेत्र है, यानी नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। ठीक है, इसका फैलाव पूछा जाता है कि यह किन-किन जनपदों में फैला हुआ है। यह आपके तीन जनपदों में फैला हुआ है, आपका चमोली, पिथौरागढ़ और बागेश्वर। तीन जनपदों में है यह जैव मंडलीय सुरक्षित क्षेत्र। इसी के अंतर्गत आपका जो नेशनल पार्क है फूलों की घाटी, जो नेशनल पार्क है नंदा देवी, दोनों इसी के अंतर्गत आते हैं। अगर हम इस बायो-, बायोस्फीयर रिजर्व के क्षेत्रफल की बात करें, लगभग साढ़े अट्ठावन सौ वर्ग किलोमीटर के करीब इसका एरिया आता है। ठीक है, नेक्स्ट है, यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल राज्य के कितने जैव क्षेत्र हैं? तो कितने जैव क्षेत्र हैं जो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में शामिल हैं? यह है आपके दो। एक है फूलों की घाटी जिसे 2005 में शामिल किया गया और एक है नंदा देवी नेशनल पार्क जिसे 1988 में शामिल किया गया। मेहरूड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए, कस्तूरी मृग से संबंधित एक केंद्र है मेहरूड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र। इसकी स्थापना 1977 में होती है। इसकी लोकेशन पूछी जाती है, यह आपके बागेश्वर और पिथौरागढ़ दोनों जनपदों में है, लेकिन मुख्य तौर पर इसे बागेश्वर में माना जाता है। उन्नीस में राज्य सरकार द्वारा स्थापित कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र कहां पर स्थापित किया गया? सीधा सा क्वेश्चन आता है, राज्य में कस्तूरी मृग के लिए प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र कब बना और कहां पर बना? यह बना आपके 1982 में चमोली के कांचुला खर्क में इसे स्थापित किया गया था। एक एग्जाम के अंदर यही क्वेश्चन पूछा गया था, सिर्फ फर्क इतना कर दिया, आपको पूछा गया चमोली का कांचुला खर्क क्यों प्रसिद्ध है, तो यह आपके कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र के लिए फेमस है। ठीक है, देहरादून के मंदराम और बाराकोट क्षेत्र में मिलता है। तो देहरादून के दो प्रमुख क्षेत्र हैं, मंदराम और बारकोट क्षेत्र या बाराकोट क्षेत्र। यह किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? हमने वनों से संबंधित प्रश्नों को देखा, नदी तंत्र को कवर किया, वन्य जीवों को देखा, राष्ट्रीय उद्यानों को देखा। अब हम खनिजों वाले प्रश्नों को यहां पर कवर करेंगे, उस चैप्टर के अंदर एंटर करेंगे। उसी चैप्टर का पहला क्वेश्चन है, देहरादून का जो मंदराम क्षेत्र है, बाराकोट क्षेत्र है, ये आपके चूना पत्थर के लिए फेमस है। सही आंसर क्या होगा? चूना पत्थर। चूना पत्थर का सर्वाधिक उपयोग किस क्षेत्र में होता है, किन उद्योगों में होता है? तो चूना पत्थर का सबसे ज्यादा उपयोग आपके सीमेंट उद्योग में होता है। संगमरमर के पर्याप्त भंडार कहां पर हैं? राज्य में खनिजों को लेकर के सवाल आपके कई बार बने हैं। ऐसा ही सवाल बना है कि राज्य में संगमरमर के पर्याप्त भंडार हमें कहां पर देखने को मिलते हैं। ये मिलता है आपका देहरादून में मसूरी के नजदीक। देखिए, राज्य में संगमरमर मुख्य तौर पर दो जनपदों में पाया जाता है, एक आपके देहरादून में और एक आपके टिहरी में। दोनों में से एक आपको सेलेक्ट करने के लिए होगा तो आप देहरादून को सेलेक्ट करेंगे। देहरादून में भी मसूरी के पास इसके पर्याप्त भंडार हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य में बैराइट्स खनिज कहां पर मिलता है? तो बैराइट्स खनिज की बात करें, यह केवल आपको देहरादून में ही अधिक मात्रा में देखने को मिलता है। राज्य में एस्बेस्टॉस खनिज कहां पर मिलता है? तो एस्बेस्टॉस खनिज की बात करें, यह मुख्य तौर से पौड़ी और अल्मोड़ा में हमें देखने को मिलता है। राज्य में टिन कहां पर मिलता है? तो एकमात्र जिला जहां पर हमें टिन मिलता है यह है आपका चमोली। इसको आपने याद करना है, क्वेश्चन आएगा राज्य में कौन सा एकमात्र जिला है जहां से हमें टिन प्राप्त होता है, तब आप कहेंगे चमोली। अगला, राज्य में खनन नीति की घोषणा कब करी गई थी? इसको प्रथम करना, राज्य में जो प्रथम खनन नीति थी इसकी घोषणा 4 अप्रैल 2001 में करी गई थी। अगर पूछेगा नई खनन नीति कब आई, नई खनन नीति 2021 में आई थी। ठीक है, हालांकि उसको बाद में हाईकोर्ट के द्वारा उस पर रोक लगा दी गई, लेकिन आपने डेट सहित पहली वाली की याद करनी है और नई वाली पूछेगा तो 221 पर, 2021 पर टिक करेंगे। प्रदेश में नई कृषि नीति कब जारी करी गई?
जैसे पहली खनिज नीति 2001 में आई थी, उसी प्रकार पहली कृषि नीति जो थी, राज्य की पहली कृषि नीति, वो 2011 में आई थी। आपसे पूछा है नई कृषि नीति, ये हो जाएगी 2018। अगला, प्रदेश की कुल जनसंख्या में कृषि से जुड़े लोग कितने हैं? राज्य में कृषि से जुड़े हुए लोग टोटल जनसंख्या में से आपने बताना है। उत्तराखंड की जो जनसंख्या है वो आपकी एक करोड़ छियासी हजार के करीब है। उसमें से कृषि से जुड़ी हुई जो लोग हैं वो हैं आपके लगभग बारह दशमलव अस्सी प्रतिशत, ठीक है। और अगर इसी क्वेश्चन को कहेगा कुल कार्यशील जनसंख्या में से कृषि से जुड़े हुए लोग कितने हैं, टोटल जनसंख्या में तो इतना है, लेकिन जो कार्यशील जनसंख्या है, जो कार्य करने वाले लोग हैं, उनमें से कितना प्रतिशत कृषि से जुड़ा है, तब यह बढ़ जाएगा तैंतीस प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। इन्हीं सब टॉपिक के ऊपर उत्तराखंड के जो विभिन्न टॉपिक हैं आपके नदी तंत्र के, झील को लेकर के, वनों को, वन आंदोलनों को, कृषि को लेकर के, यहाँ की मिट्टी को लेकर के, खनिजों को लेकर के हमारी एमसीक्यू वाली सीरीज भी चल रही है। आप उसको भी प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। आपके कॉन्सेप्ट और आपका रिवीजन बहुत अच्छे से इन दोनों सीरीज के माध्यम से हो जाएगा। इसमें हम पूरे जो टॉपिक्स हैं उनको सीरियल वाइज वन लाइनर के रूप में, प्रश्नों के रूप में कवर कर रहे हैं। वहां पर हमने अच्छे से उनकी प्रैक्टिस करी थी। नेक्स्ट है, राज्य के कुल भू क्षेत्र में से पर्वतीय भाग कितना है? तो जैसा आप जानते हैं उत्तराखंड एक पहाड़ी राज्य है और इसका लगभग छियासी दशमलव सात जीरो सात प्रतिशत जो है वो पर्वतीय भाग है। मैदानी भाग कितना है उत्तराखंड में? मात्र चौदह प्रतिशत के करीब है, ठीक है। किस क्षेत्र की मृदा कंकड़ पत्थरों तथा मोटे बालुओं से युक्त होती है? तो किस क्षेत्र की जो मिट्टी होती है वो कंकड़ पत्थर युक्त होती है, कृषि के लिए अनुपयुक्त होती है, वो है आपका भाबर क्षेत्र। तराई क्षेत्र की मृदा में किन तत्वों की कमी पाई जाती है? तो तराई क्षेत्र की जो मिट्टी होती है, यहाँ की मिट्टी में नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी पाई जाती है। जो आपका देहरादून का दक्षिणी इलाका है, वहां से लेकर के उधम सिंह नगर तक हमको एक बारीक कणों वाली, जो महीन कणों वाली मिट्टी है वो देखने को मिलती है, उसे ही कहा जाता है तराई मिट्टी। उसी क्षेत्र को तराई क्षेत्र भी कहा जाता है। राज्य में हमें जितनी अलग-अलग प्रकार की मिट्टियां मिलती हैं उन सब में सबसे ज्यादा परिपक्व मिट्टी, सबसे अच्छी मिट्टी इसी को माना गया है। किसको? तराई मिट्टी को। लेकिन इसमें किस चीज की कमी है? इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी है। एक क्वेश्चन और बनता है, जो तराई मिट्टी होती है यह किस फसल के लिए अच्छी है? तो याद करेंगे गन्ना और धान की फसल के लिए यह काफी अच्छी मानी जाती है, ठीक है।
टर्शरी प्रकार की मृदा कहां पर पाई जाती है? तो टर्शरी प्रकार की मृदा शिवालिक पहाड़ियों और दून क्षेत्र में पाई जाती है। ठीक है, जो शिवालिक की पहाड़ियां हैं, जो दून घाटियां हैं, वहां पर हमें कौन सी मिट्टी देखने को मिलती है? टर्सरी मिट्टी आप टिक करेंगे। ज्वालामुखी और क्वार्ट्ज मृदा कहां पर पाई जाती है? तो ज्वालामुखी मिट्टी, क्वार्ट्ज मिट्टी क्वेश्चन पेपर में बने हैं दोनों मिट्टियों के, ये आपके नैनीताल के भीमताल क्षेत्र में पाई जाती है। शिवालिक के निचले ढालों में पाई जाती है। तो देखिए शिवालिक पहाड़ियों में और जो दून घाटी है वहां पर तो टर्शरी मिट्टी है, लेकिन शिवालिक के निचले ढालों पर हमें दोमट मिट्टी देखने को मिलती है। ठीक है, पहाड़ी ढालों और पहाड़ियों के किनारे कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो पहाड़ों की ढालों पर, पहाड़ियों के किनारों पर आपको लाल मिट्टी देखने को मिलेगी। क्वेश्चन बनेगा ज्वालामुखी मिट्टी कहाँ मिलती है, तराई मिट्टी कहाँ मिलती है, दोमट मिट्टी, लाल मिट्टी, इनको आप याद करेंगे कौन कहाँ पर मिलती है। घास के मैदानों के निचले भागों के वनों में मिलती है। तो जो बड़े-बड़े घास के मैदान होते हैं, बुग्याल होते हैं, उनके निचले इलाकों पर आपको किस प्रकार की मिट्टी मिलेगी? उपपर्वतीय मिट्टी यहाँ पर देखने को मिलती है। ठीक है, जो घास के मैदान होते हैं उसके निचले हिस्सों पर हमें ये मिट्टी देखने को मिलती है। नेक्स्ट है, सिंचाई की दृष्टि से राज्य में कितने प्रकार की कृषि भूमि मिलती है? तो सिंचाई की दृष्टि से उत्तराखंड में भूमि को तीन वर्गों में बांटा गया है। एक आपकी तलाऊं, उपराऊं और इजरान। तलाऊ भूमि वो भूमि होती है जो आपको निचले इलाकों में देखने को मिलेगी, घाटी के तलों में देखने को मिलेगी, जहां पर सिंचाई की जो व्यवस्था होती है काफी अच्छी होती है। इसी प्रकार उपराओं की बात करें तो यह असिंचित भूमि होती है और जो ऊपरी इलाके हैं हमारे थोड़े, वहां पर देखने को मिलती है। तो उपराऊ क्या है? एक असिंचित भूमि है जहां पर सिंचाई की उतनी व्यवस्था नहीं होती है। सबसे अच्छी व्यवस्था कहां होती है? तलाऊ क्षेत्र में, जो तलाऊ प्रकार की भूमि है वहां पर। और फिर है तीसरा प्रकार इजरान, जो बंजर भूमि हम जिसे कहते हैं, वनों के किनारे वनों से लगी हुई भूमि को ये कहा जाता है। ठीक है, ये बंजर भूमि होती है। राज्य में सर्वाधिक और सबसे कम शुद्ध बोए गए भूमि क्षेत्रफल वाले जिले कौन से हैं? तो राज्य में सर्वाधिक शुद्ध बोए गए भूमि क्षेत्रफल वाला जिला है उधम सिंह नगर और सबसे कम है आपका चंपावत। उत्तराखंड राज्य के किस जिले में सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि है? सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस जनपद में सबसे ज्यादा कृषि योग्य भूमि है? आप आंसर करेंगे उधम सिंह नगर में है। और पूछेगा किस जनपद में सबसे कम है, तब आप कहेंगे रुद्रप्रयाग में सबसे कम कृषि योग्य भूमि है।
अगला, स्वतंत्रता पूर्व ब्रिटिश काल में राज्य में कितने भूमि बंदोबस्त हुए थे? तो आज़ादी से पहले उत्तराखंड में ब्रिटिश काल की अगर हम बात करें टोटल 11 भूमि बंदोबस्त हमें देखने को मिले थे। आज़ादी के बाद एक ही बार भूमि बंदोबस्त हुआ था, बारहवां भूमि बंदोबस्त जो 1960 से चौंसठ के बीच में हुआ था। ठीक है, ब्रिटिश काल से पहले भी गोरखाओं के काल में भी भूमि बंदोबस्त हुआ। गोरखा काल का पहला भूमि बंदोबस्त सत्रह सौ इक्यानवे में जो सूबेदार था यहाँ का सुब्बा जोगामल, उसके द्वारा किया गया। और अंग्रेजों के आने से ठीक पहले 1812 में भी गोरखाओं के द्वारा भूमि बंदोबस्त किया गया। नेक्स्ट है, ब्रिटिश काल का पहला भूमि बंदोबस्त कब हुआ था? तो ब्रिटिश काल का पहला लैंड सेटलमेंट ये आपके 1815 में होता है। 1815-16 के दौरान में हुआ। गढ़वाल में इसका जो नेतृत्व किया वो विलियम ट्रेल ने किया और कुमाऊं में इसे गार्डनर के नेतृत्व में पूरा किया गया। गार्डनर उस समय कमिश्नर था, इसीलिए क्वेश्चन बनता है पहला भूमि बंदोबस्त किसके काल में हुआ, तो आप गार्डनर का नाम लेंगे। नेक्स्ट है, ब्रिटिश काल का सबसे महत्वपूर्ण भूमि बंदोबस्त कौन सा था? तो अंग्रेजों के समय में जैसे हमने कहा टोटल 11 भूमि बंदोबस्त हुए। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट भूमि बंदोबस्त नौवें भूमि बंदोबस्त को माना जाता है। यह भूमि बंदोबस्त अठारह से तिहत्तर के बीच में हुआ था। उस समय जो कुमाऊं का कमिश्नर था वो हेनरी रैमजे था, लेकिन जो बंदोबस्त अधिकारी था उसका नाम था विकेट। ठीक है, इसीलिए इस बंदोबस्त को विकेट बंदोबस्त भी कहा जाता है, जिसको आपने याद करना है। महत्वपूर्ण क्यों है? महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इसी बंदोबस्त में पहली बार वैज्ञानिक पद्धति का इस्तेमाल किया गया था और इसी बंदोबस्त में भूमि को पांच वर्गों में बांटा गया। एक है तलाऊ भूमि, उपराऊ अव्वल भूमि, उपराऊ दोयम भूमि, इजरान और कंटीली भूमि। ठीक है, क्वेश्चन आएगा भूमि को पांच वर्गों में कब बांटा गया? इस भूमि बंदोबस्त के दौरान। कमिश्नर कौन है? रैमजे। करवाया किसने है? विकेट ने करवाया है। ठीक है, पहली बार वैज्ञानिक पद्धति से किया गया भूमि बंदोबस्त कौन सा है? वो भी ये है। ब्रिटिश काल का अंतिम भूमि बंदोबस्त कब हुआ था? तो ब्रिटिश काल का ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त, जो आखिरी भूमि बंदोबस्त था, वो आपके 1928 में हुआ और इस भूमि बंदोबस्त को इबटसन के द्वारा करवाया गया था। एक चीज को यहां पर नोट करना, जो ये ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त है ये केवल गढ़वाल में हुआ था, कुमाऊं के अंदर नहीं हुआ था। तो गढ़वाल में आखिरी भूमि बंदोबस्त हुआ, ये केवल गढ़वाल के अंदर हुआ। ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त इबटसन ने इसे करवाया था। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के बाद पहला भूमि बंदोबस्त कब हुआ था? तो आज़ादी के बाद पहला ओवरऑल ब्रिटिश काल से अगर हम जोड़कर चलें तो बारहवां भूमि बंदोबस्त था जो 1960 से चौंसठ के दौरान हुआ था।
पारंपरिक तौर पर स्थानीय भूमि मापने का पैमाना क्या है? तो पारंपरिक तौर पर राज्य में भूमि मापने के लिए नाली और मुट्ठी जो इकाई है इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, 16 मुट्ठी होती है एक नाली के अंदर। अगर आप एक नाली जमीन माप रहे हैं यानी आपने 16 मुट्ठी जमीन को मापा है। ठीक है, और जब एक नाली आप माप लेते हैं, इसी प्रकार जब आप टोटल ढाई नाली को माप लेते हैं, ढाई नाली का मतलब होता है एक बीघा, इसको याद करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तरांचल के पर्वतीय क्षेत्र में एक नाली जमीन कितने वर्ग मीटर के बराबर होती है? एक नाली में कितनी मुट्ठी होती है वो तो हमने देख लिया, 16 होती है, लेकिन ये वर्ग मीटर में पूछ रहा है। वर्ग मीटर में एक नाली में 200 वर्ग किलोमीटर यहां पर जमीन होती है। कितना होता है एक नाली में? 200 वर्ग मीटर। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य की सबसे पुरानी नहर कौन सी है? तो राज्य की सबसे पुरानी नहर है ऊपरी गंगा नहर। ऊपरी गंगा नहर आपके 1842 से लेकर अठारह के बीच में ये बनती है। अठारह सौ चौवन में इसका उद्घाटन किया जाता है उस समय के गवर्नर जनरल डलहौजी के द्वारा। ठीक है, इस नहर का निर्माण किसने करवाया था? इस नहर का निर्माण पीबी कॉटले ने करवाया था, इसीलिए पीबी कॉटले को आधुनिक भगीरथ के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, क्वेश्चन बनता है जो ऊपरी गंगा नहर है, राज्य की सबसे पुरानी नहर, इसका आधुनिकीकरण कब किया गया? तो उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। नेक्स्ट है, ऊपरी गंगा नहर का उद्गम स्थल क्या है? राज्य की सबसे पुरानी नहर है, कहां से कहां तक जाती है? हरिद्वार से लेकर कानपुर तक जाती है। टिहरी परियोजना का शिलान्यास कब किया गया था? देखिए टिहरी परियोजना की बात करते हैं। टिहरी परियोजना को योजना आयोग की जो मंजूरी मिली थी वो 1972 में मिली थी, वहीं से इसका शिलान्यास माना जाता है। हालांकि जो कार्य शुरू हुआ वो आपके 1978 से शुरू हुआ था। ठीक है, योजना आयोग की मंजूरी इसे 1972 में मिली थी। काम शुरू कब हुआ? 1978 में। टिहरी परियोजना को क्या संज्ञा दी गई है? टिहरी परियोजना को राष्ट्र का गांव कहा जाता है। देखिए टिहरी जो बांध है, टिहरी बांध से जो वहां पर झील बनी है, जलाशय बना है, उसका क्षेत्रफल पूछा गया था एक बार, 42 वर्ग किलोमीटर उसका टोटल एरिया है। इसका स्थानीय नाम सुमन सागर है और आधिकारिक नाम स्वामी रामतीर्थ सागर है। नेक्स्ट है, शारदा नहर का निर्माण कब हुआ था? तो शारदा नहर आपके 1928 में बनी थी। 1920 में बननी शुरू होती है। शारदा नदी यानी काली नदी पर बनी है, 1920 में शुरू हुई, 1928 में जाकर बनी।
नानक सागर बांध किन जिलों की सीमा पर स्थित है? तो एक और काफी महत्वपूर्ण बांध है नानक सागर बांध, यह आपके उधम सिंह नगर और नैनीताल की सीमा पर स्थित है। जल स्तर सुधार से संबंधित योजना कौन सी है? तो देखिए जल स्तर यानी जल संरक्षण से संबंधित एक योजना है, इसका नाम है चाल खाल योजना। ये क्वेश्चन पेपर में आया था कि चाल खाल योजना का संबंध किस चीज से है, तब आप कहेंगे जल संरक्षण से है। राज्य में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन कहां पर होता है? तो राज्य में सर्वाधिक गन्ना ये होता है उधम सिंह नगर के अंदर। अगर आपसे पूछे राज्य में सबसे ज्यादा चावल कहां होता है, चावल भी आपका सबसे ज्यादा उधम सिंह नगर में है। सबसे ज्यादा गेहूं कहां होता है, वो भी उधम सिंह नगर में है। अगर पूछे मक्का सबसे ज्यादा कहां होता है, देहरादून में होता है। सबसे ज्यादा मंडुआ किस जनपद में होता है, तब आप अल्मोड़ा को टिक करेंगे। सबसे ज्यादा जो जौ है वो कहां होती है, तब आप पौड़ी को टिक करेंगे। ये आपके 2021-22 का डेटा है जो मैंने आपको अभी बताया, जुलाई 2023 में इसको रिलीज किया गया था सरकार के द्वारा, यानी जो डेटा मैंने आपको बताया ये जुलाई 2023 में आया है, ठीक है। नेक्स्ट है, राज्य में सेब का पहला बागान कहां लगाया गया था? तो राज्य में सेब की खेती शुरू होती है हर्षिल से, फ्रेडरिक विल्सन के द्वारा इसे शुरू किया गया था। इसी को लेकर एक सवाल बना था कि उत्तरकाशी में हर्षिल में सेब की विल्सन प्रजाति किसने शुरू करी? तो विल्सन प्रजाति को कौन शुरू करेगा? फ्रेडरिक विल्सन। राज्य के किन जनपदों में सेब का उत्पादन नहीं होता है? राज्य हमारा पहाड़ी है, सारे जनपदों में सेब का उत्पादन होता है, कुछ जगहों पर ज्यादा कुछ जगहों पर कम, लेकिन मैदानी जनपदों में नहीं होता। मैदानी जनपद हमारे दो ही हैं, हरिद्वार और उधम सिंह नगर। राज्य में उत्पादित सेब को अन्य राज्यों में किस नाम से बेचा जाता है? तो कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, जो राज्य में सेब होता है उसे दूसरे राज्यों में हिमाचली ब्रांड नेम से बेचा जाता है, जबकि दिल्ली में न्यूजीलैंड सेब के नाम से इसे बेचा जाता है। राज्य में प्रमुख लीची उत्पादक जिला कौन सा है? तो सबसे ज्यादा लीची का उत्पादन किस जनपद में होता है? ये होता है देहरादून में। देहरादून को केंद्र सरकार ने लीची निर्यात जोन घोषित किया है। इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है। अत्याधुनिक चाय उत्पादन इकाई कहां पर स्थापित है? तो आधुनिक चाय उत्पादन इकाई कहां पर स्थापित करी गई है? यह बागेश्वर के कौसानी में है। दूध और दुग्ध पदार्थों की आपूर्ति किस ब्रांड नेम से की जाती है? तो राज्य में दूध और दूध से बने उत्पादों को किस ब्रांड नेम से बेचा जाता है? आंचल ब्रांड नेम से बेचा जाता है, ठीक है। राज्य में मिल्क पाउडर प्लांट की स्थापना कहां पर करी गई थी? तो राज्य में मिल्क पाउडर प्लांट ये आपके उधम सिंह नगर के अंदर स्थित है, ठीक है। इसी प्रकार पूछेगा राज्य में पहला दुग्ध संघ की स्थापना कब और कहां करी गई? तो पहला दुग्ध संघ हल्द्वानी में बना था 1949 में, ठीक है।
नेक्स्ट है, डेयरी शोध विकास केंद्र कहाँ स्थित है? तो डेयरी शोध विकास केंद्र उत्तराखंड में नैनीताल में बनाया गया है। मिल्क पाउडर प्लांट पूछेगा उधम सिंह नगर, प्रथम दुग्ध संघ पूछेगा हल्द्वानी और डेयरी शोध विकास केंद्र पूछेगा तो नैनीताल। अति हिमकृत वीर्य उत्पादन केंद्र कहां पर स्थित है? ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा गया है। ये आपके देहरादून के श्यामपुर में स्थित है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने उत्तराखंड संक्षिप्त अवलोकन की चौदहवीं क्लास यहां पर कवर करी। चौदह क्लासेस में सात सौ प्रश्नों को हमने कवर कर लिया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.